हिंदू के सबसे बड़े मसीह बने योगी एक जटके में योगी ने बदल दी 63 हिंदू परिवारों की जिंदगी 50 साल बाद योगी ने लगाया सक्मो परमरहम शोगी ने बढ़ाया मदद का हाथ तो भावुग हो उठे परिवार जो कोई नहीं कर पाया उसे योगी ने कर दिखाया क्या सच में योगी हिंदू धर्म के सबसे बड़े रक्षक बन गए हैं और क्या वाकई में योगी का काम बोलता है और नाम भी शोगी ने एक बार फिर से ये साबित करके दिखा दिया कि राजधर्म सत्ताधर्म के साथ साथ सनातन धर्म के भी वो रक्षक है ये बात हम नहीं बलकि वो तरेसक हिंदू परिवार बोर नहीं है जिनके जक्मों पर शोगी ने एक फैसले में ऐसा मरण लगाया जो ताउन्ड वो कभी भूल नहीं पाएंगे चलिए अब पूरा मामला आपको विस्तार से समझाते हैं और बताते भी हैं जानते हैं कौन है ये परिवार और क्यों शोगी बन गए इनके लिए सबसे बड़े मसीहा चलिए अब ये भी जान लीजे ये तस्वीरे हैं उन 63 हिंदू परिवारों की जिन्हें योगी ने जिन्गी भर ना भूलने वाला तौफ़ा दिया है क्योंकि 1970 में तदकालीन पूर पाकिस्तान से विस्थापित 63 हिंदू बंगाली परिवारों को दश्कों का इंतजार शोगी ने चुटकी बजाते ही खट्म कर दिया कानपूर दियाद के रसूलाबाद में विस्थापित सभी हिंदू परिवारों के लिए शोगी ने पुनर्वास की युदस्था की हर परिवार को किसानी के लिए दो एकर आवास के लिए शानी की मकान के लिए 200 वर्ग मीटर समीन दी है अब सोच कर देखिए पूर्वी पाकिस्तान से विस्थापित हुए हिंदू बंगाली परिवारों को अपने मूल देश में ही परतारना का दंश छेलना पड़ा मगर भारत ने उन्हें ना सिर्फ शरण दी बलकि उनके रहने खाने और आशाने का भी बंदोवस्त किया मानवता और हिंदू के प्रती सेवा का ये अभूपूर उधारन है पाकिस्तान, बंगलादेश और अफगानिस्तान से आये हुए अल्पसंक्यत समुदाय के लोगों को भारत में नाकरिक्ता देने और उनके पुनरवास के लिए एक्ट बास किया गया है उसी का सफूल है कि योगी सरकार ने समय बद धंसे हिंदू परिवारों के उनस्थापन की कारवाही को आगे बढ़ा दिया शकीनन ये दश्बीरे देखकर नई वातनेतिक ददों के सीने पर साथ लौट रहे हुए मगर ये सच साबित हो रहा है कि योगी ने कभी भी हिंदूों को वोट के लिए इस्तवाल नहीं किया जैसे पूर्व की सरकारों में हुआ किसी दिशेश धर्म और जाती के लोगों के लिए योजनाय बनाई जाती थी मगर ये योगी की सरकार है योगी के राज में ऐसा नहीं होता अगर ऐसा ना होता तो फिर योगी हिंदूों के सबसे बड़े एंगरी मैन कैसे बन पाते फिर रिपोर्ट न्यूस वर्ल्ड लिया